हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD job में। इस वीडियो में काफ़ी अच्छी vacancy की बात करने वाले हैं, जिसमें सभी राज्यों के कैंडिडेट बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं। नवोदय विद्यालय समिति की तरफ से जो है एडवर्टीजमेंट जारी किया गया है। टीजीटी पीजीटी की पोस्ट, सैलरी जो है 42,250 रहेगी। फ्री रेजिडेंस एंड फूड भी अवेलेबल होगा। सभी राज्यों में जो है vacancy जारी हो रही है। तो इस वीडियो में हम आठ राज्यों की vacancy की बात करेंगे। तो क्या एज रहेगी, क्वालिफिकेशन क्या मांग रही है, कैसे जो है अप्लाई करना है, इसके लिए अंत तक वीडियो देखिए। जो भी कैंडिडेट पहली बार देख रहे हैं, चैनल पर पहली बार आए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। बेल बटन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आपके पास नोटिफिकेशन समय पर नहीं आता है तो आप लोग लेटेस्ट जो वीडियो हैं जो भी अपलोड किए जाते हैं उन्हें देखते रहें। आपके राज्य में नौकरी का जो है अवसर ना निकल जाए तो डेली वीडियो देखें। तो चलिए देख लेते हैं, ऑफिशियल वेबसाइट पर चलेंगे नवोदय विद्यालय समिति। और इसमें सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि इसमें रीजनल ऑफिसेज हैं, जैसे भोपाल रीजन के अंतर्गत जो vacancy जारी की गई है, जिसमें मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ एंड ओडिशा ये राज्य आते हैं। यानी कि आप अपने ही राज्य में आवेदन कर सकते हैं और अगर कोई कैंडिडेट दूसरे राज्य में आवेदन करना चाहता है तो बिल्कुल आवेदन करने के योग्य रहेंगे। बट मुझे लगता है कि सभी रीजन से जो है vacancy है, सभी राज्यों से vacancy है, और तो इसमें जो है आप लोग अपने नज़दीकी जगह पर अगर आवेदन करेंगे तो आपके लिए ही जो है अच्छा रहेगा। चंडीगढ़ रीजन के अंतर्गत जो स्टेट हैं, चंडीगढ़, हिमाचल प्रदेश, जम्मू एंड कश्मीर, लद्दाख एंड पंजाब, ठीक है, तो यूटी भी है। हैदराबाद रीजन के अंतर्गत आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, अंडमान निकोबार, कर्नाटका, केरला, लक्षद्वीप एंड पौंडीचेरी। जयपुर रीजन के अंतर्गत जो है दिल्ली, हरियाणा एंड rajasthan, ये राज्य जो है आएंगे, ठीक है। तो जो भी कैंडिडेट आवेदन करना चाहेंगे, जैसे जयपुर रीजन के अंतर्गत vacancy है तो आप अपना सब्जेक्ट देखेंगे, पोस्ट देखेंगे और जो है इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है इस पर आपको जाना है और वहीं पर आप लोगों को लिंक मिलेगा आवेदन करने के लिए। इसी तरीके से लखनऊ रीजन के अंतर्गत उत्तर प्रदेश एंड उत्तरांचल आएंगे, Patna region, Pune region. Pune region की जो vacancy है वो आउट हो चुकी है, जो कि मैंने आप लोगों को बताई भी थी। शिलोंग रीजन के अंतर्गत, तो यानी लगभग जो है वो सभी राज्य जो हैं आ जाएंगे। तो आप अपने ही राज्य में आवेदन करेंगे तो ये आपके लिए ही काफी अच्छा रहेगा। आप चलिए देख लेते हैं, इस वीडियो में हम आठ राज्यों की बात करेंगे। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं भोपाल रीजन के अंतर्गत जो vacancy है, और इसमें मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और ओडिशा राज्य, इसमें जो है आवेदन किए जा सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है और पीडीएफ फाइल जो है मैंने ओपन कर ली है। नोटिफिकेशन, ऑनलाइन एप्लीकेशन रहेगा।
Link for submission of online application form will be open from 16/4/2024। 16 अप्रैल से आवेदन किए जा रहे हैं, यानी कल से ही आवेदन बिल्कुल किए जा रहे हैं 9 बजे से, और 26 अप्रैल 2024 तक आवेदन होंगे। तो केवल जो है फिजिकल इंटरव्यू रहेगा और इंटरव्यू की date भी डिसाइड है ताकि आप समय पर जो है तैयारी कर सकें इंटरव्यू के लिए 16 मई 2024। तो जो भी कैंडिडेट इस रीजन के अंतर्गत जिन भी राज्यों के हैं, बाहरी राज्यों के कैंडिडेट बिल्कुल आवेदन करने के योग्य हैं। पीजीटी पद के लिए ये जो है फॉर्म है और टीजीटी पद के लिए इस पर क्लिक करना है, तो यहाँ पर जो आपको फॉर्म मिलेगा, ठीक है। ऑनलाइन आवेदन जमा करने के लिए लिंक खुली रहेगी 26 अप्रैल 2024 तक। अब देख लेते हैं सब्जेक्ट, पोस्ट देखेंगे, सब्जेक्ट देखेंगे। तो लिंक फॉर एप्लीकेशन टीजीटी, तो टीजीटी के लिए टीजीटी हिंदी की vacancy है, टीजीटी इंग्लिश की vacancy है, TGT mathematics, science, social science, Odia, computer science, physical education teacher male, female, music, art and librarian की vacancy है और टीजीटी वोकेशनल, वोकेशनल टीचर की vacancy है, ठीक है। नंबर ऑफ vacancy जिस भी स्टेट में है, जैसे एमपी में टीजीटी हिंदी की 10 vacancy है, छत्तीसगढ़ में 11 है और उड़ीसा में 9 है। इसी तरीके से हर रीजन में जितने भी राज्य हैं उसमें जितनी भी vacancy है वो आपको नजर आ जाएँगी। लिंक आप लोगों को बिल्कुल प्रोवाइड कर दिया जाएगा वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ताकि आप आवेदन कर सकें। कल से ही आवेदन बिल्कुल इस रीजन के अंतर्गत स्टार्ट है। पीजीटी में सब्जेक्ट देखें, पीजीटी के लिए लिंक जो है ये है और आपको एक बार और जो है मैं बता दूँगी कहाँ से आपको फॉर्म मिलेगा। PGT Hindi, PGT English, PGT mathematics, physics, chemistry, biology, PGT computer science, IT, history, geography, economics and commerce. तो ये vacancy है। नंबर ऑफ vacancy कितनी है तो ये बिल्कुल आपको सामने नजर आ ही रही है। सैलरी क्या ऑफर कर रहे हैं तो पीजीटी और टीजीटी की normal station and hard station अलग अलग सैलरी रहेगी। जहाँ पर बहुत इजी तरीके से जो है आप लोग जा सकते हैं स्कूल में, तो नॉर्मल स्टेशन होते हैं, कोई प्रॉब्लम ही नहीं होती है। हार्ड स्टेशन से जहाँ हर कोई जो है वो जाने में थोड़ा सा आ, मुश्किल होता है, लेकिन जहाँ सैलरी काफ़ी अच्छी है और आप अर्न करना चाहते हैं, टीचर बनना चाहते हैं, अनुभव लेना चाहते हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, चाहे नॉर्मल स्टेशन में भेजें चाहे हार्ड स्टेशन में भेजें, ठीक है। पीजीटी में 35,750 नॉर्मल स्टेशंस के अंतर्गत रहेगी और 42,250 हार्ड स्टेशंस के अंतर्गत रहेगी। अब जैसे हार्ड स्टेशंस जैसे कि हम कह सकते हैं जैसे लद्दाख है, जम्मू कश्मीर है, ठीक है, पुदुचेरी है, अंडमान निकोबार है, तो एक तरीके से ये हार्ड स्टेशंस के अंतर्गत आएँगे। टीजीटी में जो है 34,125 सैलरी है और हार्ड स्टेशंस के अंतर्गत 40,625 है। लेकिन जब पढ़ाने का जुनून होता है और जो है सैलरी यानी अर्निंग का होता है कि हाँ हमें अर्न तो करना ही है, किसी भी कंडीशन में हमें टीचर बनना ही है, तो कोई मायने नहीं रखता नॉर्मल स्टेशंस हैं या हार्ड स्टेशंस हैं। जो गर्ल्स हैं वो नॉर्मल स्टेशंस के लिए बिल्कुल रेडी हो सकती हैं और हार्ड स्टेशंस में जो है बॉयज जा सकते हैं। अपर एज लिमिट जो है वो देखिए यहाँ पर upper age limit for all categories of teachers is 50 year. 50 साल तक के कैंडिडेट इसमें आवेदन कर सकेंगे और जो भी एक्स NVS टीचर्स हैं नवोदय विद्यालय में जो पढ़ा चुके हैं, एक्स सर्विसमैन हैं, तो उनको यहाँ पर आयु सीमा पैंसठ वर्ष रखी गई है। कैंडिडेट यहाँ पर जो है वेबसाइट दिया हुआ है, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, नहीं तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को लिंक मिल ही जाएगा। यहाँ पर लिखा है use your correct and working email ID and mobile number. Using one email ID application can be submitted for one post only. अभी जो है स्कूल आप देखना चाहते हैं, जैसे कि भोपाल रीजन के अंतर्गत मध्य प्रदेश में जेएनवी रतिबाद डिस्ट्रिक्ट भोपाल ये स्कूल है, तो इसमें पीजीटी के Hindi, English, maths, physics, chemistry, biology और टीजीटी में Hindi, English, maths, science, TGT, art and vocational, तो इसमें आप जो है फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा जो है दिया हुआ है मध्य प्रदेश स्टेट के अंतर्गत ही जेएनवी श्यामपुर डिस्ट्रिक्ट श्योर, और उसके बाद छत्तीसगढ़ स्टेट है रायपुर में, ओडिशा में जो है कटक, तो इसमें जो है सब्जेक्ट आप देख लें अपनी सब, जो भी आपका सब्जेक्ट है और अपनी सुविधा के अकॉर्डिंग जो है फॉर्म अप्लाई करेंगे। अब क्वालिफिकेशन जो है मैं आप लोगों को बता देती हूँ, चाहे आप जिस भी राज्य में अप्लाई करना चाहेंगे क्वालिफिकेशन सेम रहेगी। जवाहर नवोदय विद्यालय में पीजीटी के लिए जो है पोस्ट ग्रेजुएशन होगा 50% मार्क्स में और बीएड चाहिए, ठीक है। हिंदी और इंग्लिश में रहता है, बिल्कुल आप सभी जानते हैं। यहां पर लिखा है BA degree is not required for the candidate who have undergone four year integrated degree course. जिन्होंने चार साल का जो है इंटीग्रेटेड डिग्री कोर्स किया है तो उनको बीएड जो है वो जरूरत नहीं है।
ये डिजायरेबल में है, एक्सपीरियंस वगैरह जो है वो बिल्कुल नहीं मांग रहे हैं। तो आप जिस भी सब्जेक्ट में अप्लाई करेंगे मास्टर डिग्री और बीएड आपका होना चाहिए। पीजीटी कंप्यूटर साइंस में भी जो है वो बीएड चाहिए, ये ध्यान में रखें। टीजीटी के अंतर्गत जो है ग्रेजुएशन आपकी 50% मार्क्स के साथ में बीएड होना चाहिए, सीटेट paper टू आपका क्वालिफाई होना चाहिए, ठीक है। और हिंदी इंग्लिश दोनों में पढ़ाना रहेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हिंदी मीडियम इंग्लिश मीडियम किसी से भी आप पढ़े हो बिल्कुल आसानी से जो है यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बाकी जो है तो थर्टीन पेजेस की ये पीडीएफ फाइल है। आ, मैं आप लोगों को लिंक प्रोवाइड कर दूंगी ताकि आप लोग आराम से जो है देख सकें और फिर अप्लाई कर सकें। फॉर्म का लिंक जो है पीजीटी के लिए बिल्कुल ऊपर ही जो है आप लोगों को ऊपर पीडीएफ फाइल में मिल जाएगा यहाँ पर, ठीक है, पीजीटी के लिए और टीजीटी के लिए। अब जो है दूसरा देख लेते हैं, तीन राज्यों की vacancy देख ली। नेक्स्ट जो vacancy है रीजनल ऑफिस हैदराबाद। हैदराबाद के लिए आपको जल्द आवेदन ही करना होगा, क्योंकि आवेदन करने के लिए यहाँ पर सबसे ऊपर ही दिया हुआ है लिंक, फॉर्म आपको यहाँ मिल जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे ऐसे ही पीजीटी के लिए, ठीक है। फॉर्म जो है आप फिल कर सकते हैं सत्रह चार दो हजार चौबीस नौ बजे तक, यानी आज रात नौ बजे तक आप लोग अप्लाई इसमें कर सकते हैं। ग्यारह अप्रैल से लेकर सत्रह अप्रैल तक आवेदन किए जा रहे थे। तो अगर जो भी कैंडिडेट आवेदन करने के इच्छुक हैं, क्योंकि हैदराबाद रीजन के अंतर्गत जो राज्य हैं कौन-कौन से हैं, आंध्र प्रदेश है, तेलंगाना है, अंडमान निकोबार आइलैंड, कर्नाटका, केरला, लक्षद्वीप एंड पुदुचेरी, ठीक है। अब देख लेते हैं इसमें जो है कौन-कौन से सब्जेक्ट की vacancy है। तो टीजीटी में English, math, science, social science, Telugu, Kannada, Malayalam, Tamil, physical education teacher male female, music, art, computer science, librarian and Hindi की। पीजीटी में English, Hindi, physics, chemistry, biology, mathematics, IT, computer science, economics, history, geography, commerce, लगभग सभी ही सब्जेक्ट हैं, ठीक है। क्वालिफिकेशन वही सेम है जो कि आप लोगों को अभी बता दी है। सैलरी भी जो है वही समान रहेगी, आप जिस भी राज्य में आवेदन करना चाहें। तो मेरा मानना है कि आप अपने ही राज्य में जो है वो आवेदन करें, ठीक है। तो ये जो vacancy है बिल्कुल कॉन्ट्रेक्चुअल बेस पर है। अभी फिलहाल जो है vacancy परमानेंट नहीं आई है, बट आप वेट अगर कर रहे हैं तो यहाँ पर आप अप्लाई कर दें, केवल इंटरव्यू रहेगा आपका, यहाँ सिलेक्शन हो जाता है, काफी जानकारी आप लोगों को मिल जाती है, काफी अच्छी सैलरी, साथ में आपको यहाँ आवास की सुविधा, फूड जो है अवेलेबल होगा, ठीक है। और सिलेक्शन के बाद जो है यहाँ पर जैसे ही परमानेंट vacancy आती है, क्योंकि जल्द ही जो है vacancy नजर आएगी, चुनाव के बाद आपको ये देखने को जरूर मिलेगी, ठीक है। तो अभी जो है इसमें आवेदन कर दें, उसके बाद परमानेंट vacancy के लिए तैयार रहें।
तो और भी जो है रीजन से जैसे ही vacancy जारी हो ही रही है, वीडियो का वेट करें नेक्स्ट वीडियो का। अगर आपके पास नोटिफिकेशन समय पर नहीं पहुंच रहा है तो लेटेस्ट जो वीडियो अपलोड होते हैं उन्हें देखते रहें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.